अब मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ एपाची गारी में हजर फ्लाजर कैसे इस्टल करते हैं पहले आप अपनी गारी में सीट को उपन कर लीजिए उपन करने के बाद कुछ वायर दिखेगा आपको जो इंडिकेडर का वायर है उसको लो अप दोनों साइट का इंडिकेड में लगाओ इंडिकेडर की जैसे मैं कर रहा हूँ ऐसे लगा दू लगा दोनों वर लगाना हो चुका है डन अब पहले जैसे कबर था इसको कबर करना जरूरी है नहीं तो सौट साट कित भी हो सकती है पहले जैसे कबर था उसकी तरफ कबर करना अब लोग देखी सकते हो जिस तरह से से कबर करने के बाद आगे क्या करना है और भी मैं दिखाता हूँ जए ब्लाक ओयर है ना इसको बाडी के किसी की पार्ड में देने ना तो हो जाएगा ठीक है अब मैं इसको देखना चाहता हूं कि ठीक से वार्क कर रहा ही कि नहीं उसले में रेड वायर को पार्ड में दे रहा हूं अब देख सकते हो है सही से वार्क कर रहा है इसका मूड में रात में दिखाऊंगा ठीक है वाई कि सिश्टीन पेटन इसके साथ अभ में इसको सही से कबरर कर देता हूँ अब देखे सकते हो मैंने इसको इसके नीचे सेलोटेप से चिपका दिया हूं द्रक को में बूल जाएगा उसनी इसको चिपका दिया हूं और यह ब्लाक वायर इस पार्ट में मैंने इस्ट्ल किया हूं अब कहीं इस्ट्ल कर सकते हो और रेड वायर को मैंने स्टीट के अंदर से इधर से लेके टेंगी के नीचे से लेके सामने की तरफ लेकी गया हूं अब हमको कारना पड़ेगा सुइच का काम ठीक है दोस्त है जो चावी इगनिशन पे ओन करने से एट पे जो दो आख विजलती है ना उससे मैंने कानेट करूंगा इसको हज़ाट को जब चावी को आप करते हैंगे तो हज़ाट भी आप हो जाएगा यह देखो इधर मैंने स् और सुइच का दो जो वायर रहता है एक को मैंने वह पिला वायर से टेप कर दिया हूँ और एक को मैंने इन निशन के साथ इस्टल कर दिया हूँ जैब है चावी अन करूंगा तभी हज़ाट प्लासर अन होएगा है हज़ाट की कुछ नाइट की फूटेश एगा है ।